इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the waste land का fourth section death by water. इसके पहले हम थ्री सेक्शंस को पढ़ चुके हैं और अगर आपने वो नहीं देखा है वीडियो तो जाके देखिए एंड डेफिनेटली आपको इसकी स्टोरी समझ में आ जाएगी the waste land की। तो इस सेक्शन में हमें क्या पढ़ना है death by water, इसमें t.s.eliot एक्चुअली टायरेशियस के माध्यम से एक सदुपदेश देना चाहते हैं मटेरियलिस्ट्स को एंड द सेंसुअलिस्ट्स को, जो भौतिकवादी लोग हैं उनको आध्यात्मिकता की ओर मोड़ना चाहते हैं और आध्यात्मिकता की ओर आध्यात्मिकता की ओर मुड़ने के लिए एक सदुपदेश देते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ ये है इस सेक्शन की, सबसे छोटा सेक्शन है। इस जो फाइव सेक्शंस हैं WASTELAND पोएम में, सबसे छोटा सेक्शन सेक्शन फोर है death by water. एग्जाम्स में भी कई बार क्वेश्चन आता है कि कौन सा सेक्शन सबसे छोटा है, तो सबसे छोटा death by water है। तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। t.s.eliot ने टायरेशियस के माध्यम से, जैसा कि सारे ही सेक्शंस को टायरेशियस देख रहा है, कहीं एक, एक प्लेस पे खड़ा हुआ और वो खुद बोल रहा है, तो Tiresias is the protagonist and the main speaker of this poem. संसार के धन दौलत में आसक्त रखने वालों को हे ईसाइयों अथवा यहूदियों संबोधन से संबोधित करते हुए टायरेशियस उनसे कहता है कि आप लोग अपने शरीर रूपी जलयानों को संसार सागर में आगे बढ़ा रहे हैं। आप लोग वृद्धावस्था की दिशा की ओर भी देख रहे हैं, अर्थात अपने भविष्य के लिए भी चिंतित हैं, परंतु भविष्य की दिशा ही वह दिशा है जिधर से मृत्यु रूपी तूफान आता है। आध्यात्मवादी लोग जो इस संसार सागर के गल नामक पक्षी कहला सकते हैं, चिल्ला चिल्ला कर आपको आने वाले तूफान की चेतावनी दे रहे हैं तथा यह भी बतला रहे हैं कि मृत्यु के समय आत्मा के साथ आध्यात्मिक गुण ही जाते हैं, एकत्र किया हुआ धन दौलत नहीं। फिर भी आप लोग उनकी सात्विक चेतावनी की ओर कोई ध्यान नहीं दे रहे हैं। तत्पश्चात टायरेशियस उनसे फ्लेबास के दुर्भाग्य की घटना पर विचार करने का अनुग्रह करता है। फ्लेबास भी उन्हीं में से किसी भी सुंदर तथा लंबे व्यक्ति के समान सुंदर तथा लंबा था, फिर भी उसकी आत्मा को अनंत में के पीड़ा सागर में डूबना पड़ा। कारण यह है क्योंकि वो निरंतर भौतिक लाभों तथा हानियों के विचारों में डूबा रहता था। वह फोनेशिया का एक व्यापारी मल्लाह था। उसे समुद्र में डूबकर मरे हुए कई लंबी अवधि नहीं हुई है। अपने माल से लदे हुए जहाज को उसने धन लाभ के कच्चे लालच में आकर सीगल नामक समुद्री पक्षियों की चेतावनी के बावजूद भी तथा मध्य समुद्र में उठती हुई तूफानी लहर की अवहेलना करते हुए समुद्र में डाल दिया था। कारण उस समय वह प्राप्त होने वाले लाभों की तथा आगे जल में न जाने पर होने वाली धन हानि की गणना कर रहा था, परंतु जब वह संसार सागर में आगे बढ़ रहा था तो मृत्यु की अदृश्य लहरों ने आकर उसकी आत्मा को उसके नश्वर शरीर से उस समय अलग कर दिया जब समुद्र के अनेक रूपधारी लहरें और चारों ओर धीमी आवाज़ों में फुसफुसाकर आपस में बातें कर रही थीं। जब वह मृत्यु के भंवर में गिरकर ऊपर उठा तथा फिर नीचे गिरा तो उस समय उसके दिमाग में उसकी जवानी तथा परिपक्व अवस्था के दृश्य एवं स्मृतियाँ ही चमक रही थीं, कोई भी आध्यात्मिक प्राप्तियाँ नहीं थीं। मतलब उसने अपना पूरा जीवन सिर्फ पैसा इकट्ठा करने और इसी में लगाया था, कोई भी उसने आध्यात्मिक उसके पास पूंजी नहीं थी। इसका अर्थ यह था कि उसकी आत्मा के पास कोई भी प्राप्त किए हुए आध्यात्मिक सत्कर्म रूपी गुण नहीं थे तथा उसकी आत्मा को अनंत के महासागर में पीड़ाओं को सहन करने के लिए बाध्य होना पड़ा और अंत में खो गई। तो ये था छोटा सा part death by water. I hope आपको समझ में आया होगा इसकी Translation, theme एंड summary. तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है तो। तो जस्ट इसके बाद का वीडियो जो होगा वो लास्ट फिफ्थ सेक्शन को लेकर के होगा। यस, इसका इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो death by water पार्ट है इसकी लाइंस 312 से स्टार्ट होती हैं और 321 इसकी लास्ट लाइन है, 312 टू 321। इट मीन्स ये 10 लाइंस का पार्ट है, सेक्शन जो है ये इसमें ओनली 10 लाइंस हैं death by water सेक्शन में। So thanks for watching.